Pro kabaddi season 10 का ऑक्शन खत्म हो गया एंड ऑक्शन के बाद मोस्टली हमने सिर्फ रेडर्स के बारे में बात किया है, डिफेंस पे इतना ज़्यादा चर्चा नहीं किया है। आइए इस वीडियो में चर्चा करते हैं डिफेंस के बारे में एंड शुरुआत करते हैं कवर्स के साथ। तो इस वीडियो में हम कवर डुओ के बारे में बात करने वाले सभी टीम्स के बारे में एंड कैसे बात करेंगे, Ranking के थ्रू बात करने वाले हर एक टीम के कवर डुओ को Ranking के बेसिस पे आपको बताने वाला हूं कि कौन सी टीम का कवर डुओ ज्यादा स्ट्रॉन्ग है एंड कौन सी टीम का कवर डुओ ज्यादा वीक है। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो के एंड तक बने रहिए। शुरुआत करते हैं रैंक नंबर 12 के साथ। तो मैंने 12वें रैंक पर रखा है बंगाल वॉरियर्स के टीम को। जी हाँ, बंगाल वॉरियर्स का जो डिफेंस है वो इतना भी ज़्यादा ऑन पेपर स्ट्रांग नहीं है। कौन होने वाला है बंगाल वॉरियर्स का कवर डुओ? वो यहाँ पे श्रेयस उम्बरदंत एंड वैभव गर्जे रहेंगे। लेफ्ट कवर पे श्रेयस एंड राइट कवर पे हमें वैभव गर्जे देखने को मिल जाएंगे। मैं आपको बता दूं दोनों ही एनवाईपी प्लेयर्स है, जहां पे श्रेयस को बंगाल वॉरियर्स की टीम ने साइन किया एंड वैभव गर्जे एक सीजन खेल चुके हैं एंड ऑलरेडी अभी भी एनवाईपी है। श्रेयस की बात की जाए तो इनको साइन किया, लेकिन pro kabaddi के अलावा युवा कबड्डी सीरीज में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन दिखाया। 2023 के युवा कबड्डी सीरीज में 13 मैच में 40 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था, जिसमें 4 हाईफाई शामिल थे। तो ओवरऑल इनका परफॉर्मेंस अच्छा था, जिसके कारण बंगाल की टीम ने इन पे ट्रस्ट दिखाया है। वहीं पे वैभव की बात की जाए तो 18 मैचेस में 31 पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया पिछले पीकेएल सीजन 9 में, तो इन पे भी ज़्यादा उम्मीदें हैं, लेकिन लैक ऑफ एक्सपीरियंस के कारण मुझे लगता है कि बंगाल वॉरियर्स का जो कवर डुओ इतना भी ज़्यादा सही नहीं लग रहा है। नंबर 11 की बात की जाए तो नंबर 11 पे मैंने दबंग दिल्ली को रखा है। दबंग दिल्ली का कवर डुओ रहने वाला है इस season Himmat Antil and Bala Saheb Jadhav. Left cover पे हिम्मत अंतिल एंड राइट कवर पे बाला साहेब जाधव। हिम्मत अंतिल को दबंग दिल्ली की टीम ने साइन किया एंड बाला साहेब जाधव पिछले दो सीजन से पुनेरी पलटन के स्क्वाड में थे, ज़्यादा मैचेस में खेलने का मौका इनको नहीं दिया गया। पुणे के टीम से सीजन 9 में इन्होंने 6 मैचेस खेले, सीजन 8 में 7 मैचेस खेले एंड ज़्यादा प्रदर्शन नहीं दिखा पाए। तो इसमें भी हम कह सकते हैं कि लैक ऑफ एक्सपीरियंस एंड साथ ही साथ यहाँ पे इन फॉर्म प्लेयर्स है, आ, मतलब कि form out of form players है, जिसके कारण दबंग दिल्ली को मैंने नंबर 11 पे रखा है। नंबर 10 की बात की जाए तो नंबर 10 पर मैंने 3 टाइम चैंपियंस patna pirates को रखा है। patna pirates के कवर डुओ इस साल भी वही रहने वाले सचिन चंद्रशेखर एंड नीरज कुमार। आ, ये दोनों का जो कवर डुओ है आपको याद होगा सीजन 8 में धमाल मचाया था, लेकिन सीजन 9 में दोनों ही फ्लॉप हो गए, जहां पे सचिन ने सीजन 9 में 13 मैचेस में 10 ही पॉइंट स्कोर किए, नीरज कुमार 21 मैच में सिर्फ 30 ही पॉइंट स्कोर कर पाए। लेकिन patna pirates के मैनेजमेंट ने फिर से इन पे भरोसा दिखाया है। सीजन 8 में दोनों ने काफी अच्छा प्रदर्शन दिखाया था, जहां पे सचिन ने 23 मैचेस में 35 पॉइंट स्कोर किए एंड नीरज कुमार ने 23 मैचेस में 54 पॉइंट स्कोर किए। तो उम्मीद करते हैं कि सीजन 9 के प्रदर्शन को भुलाकर सीजन 10 में काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए। नंबर 9 की बात की जाए तो नंबर 9 पे मैंने तमिल थलावास को रखा है। तमिल थलावास के जो कवर डुओ है वो इस बार भी सेम रहने वाले, जो यहाँ पे मोहित जाखर एंड एम अभिषेक रहने वाले हैं। ओवरऑल देखा जाए तो सीजन 8 से कंपेयर किया जाए तो सीजन 9 में दोनों ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया, इनका परफॉर्मेंस काफ़ी इंप्रूव हुआ है। जहां पे मोहित जाखर ने सीजन 9 में 22 मैचेस में 34 पॉइंट स्कोर किया एंड वहीं पे एम अभिषेक ने 23 मैचेस में 40 पॉइंट स्कोर किया। तो दोनों ही का प्रदर्शन अच्छा था। सीजन 8 में दोनों ने ही अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिखाया, तो उम्मीद करते कि अच्छा परफॉर्मेंस दिखाए। नंबर आठ की बात की जाए तो रैंक नंबर एट पे मैंने तेलुगु टाइटंस को रखा है। तेलुगु टाइटंस के कवर डुओ में कौन है? वो है परवेज भैंसवाल एंड ओमकार मोरे। एक है टीम के वाइस कप्तान, एक ये जो अभी भी मैच नहीं खेल पाए, pro kabaddi का डेब्यू करने वाले हैं एंड मुझे लगता है कि इनको पहले मैच में मौका दिया जाएगा। परवेज भैंसवाल की बात की जाए तो पिछले दो सीजन से कंसिस्टेंट रहे, अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया है। पीकेएल 9 में 21 मैचेस में 58 पॉइंट स्कोर किया, पीकेएल 8 में 23 मैचेस से 56 पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। एंड वहीं पे राइट कवर पे ओमकार मोरे की बात की जाए तो वो अभी भी मैच नहीं खेल पाए pro kabaddi का, तो इनके पास एक्सपीरियंस नहीं है जो थोड़ा दिक्कत दे सकता है। लेकिन परवेज के साथ अगर आप पार्टनरशिप करने वाले हो तो मुझे लगता है कि अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, कॉन्फिडेंस में बूस्ट मिलेगा। सातवें रैंक की बात की जाए तो रैंक नंबर सेवन पे मैंने पुनेरी पलटन को रखा है। पुनेरी पलटन का कौन है कवर डुओ? सेम रहने वाले जो यहाँ पे संकेत सावंत एंड अभिनेश नटराजन रहेंगे। लेफ्ट कवर पे Sanket Sawant and right cover पे अभिनेश नटराजन की जोड़ी देखने को मिल जाएगा, जहां पे संकेत सावंत ने पीकेएल 9 में 24 मैचेस में 30 टैकल पॉइंट स्कोर किए एंड अभिनेश नटराजन ने 15 मैचेस में 35 पॉइंट स्कोर किए। तो दोनों ही काफी अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। एंड वहीं पे पीकेएल 8 की बात की जाए तो दोनों का ही डिसेंट सा परफॉर्मेंस था, जहां पे अभिनेश अच्छा खेले थे as compare to PKL 9। And यहाँ पे आपको पता है कि अब डेली कुछ ना कुछ अपडेट्स आ रहे हैं एंड जो भी क्रिकेट के फैंस हैं आपको पता है कि कल क्या हुआ था आईपीएल के रिटेंशन में। हार्दिक पंड्या को पहले गुजरात टाइटंस की टीम ने रिटेन किया, फिर यहाँ पे मुंबई इंडियंस की टीम ने इनको ट्रेड कर लिया। तो जितने भी ये अपडेट्स आ रहे हैं आईपीएल के ऑक्शन के, वो आपको सिर्फ क्रिकेट गली के टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। जिन्होंने ऑलरेडी ज्वाइन कर लिया उनको हर एक अपडेट आईपीएल रिटेंशन के रिगार्डिंग मिल गया होगा। आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया, फटाफट जाके ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको क्रिकेट गली का लिंक दे देने वाला हूं, नहीं तो आप टेलीग्राम पे सिंपली जाके at the rate cricket Gully search करके ज्वाइन कर सकते हो। कबड्डी के साथ आईपीएल का भी अगर आपको अपडेट्स चाहिए तो आप क्रिकेट गली चैनल से जुड़ सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ओके, सो अब यहाँ पे हम टॉप सिक्स में आ चुके हैं एंड रैंक नंबर सिक्स की बात की जाए तो रैंक नंबर सिक्स पे मैंने रखा है यूपी योद्धास को। यूपी योद्धास के टीम के cover duo की बात की जाए तो हमें देखने को मिल जाएंगे Harendra Kumar and Ashu Singh. Left cover पे हरेंद्र कुमार एंड राइट कवर पे आशु सिंह। तो इस बार का कवर डुओ यूपी योद्धास का सच में काफी स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है। जहां पे हरेंद्र कुमार की बात की जाए तो पीकेएल 9 में इनका परफॉर्मेंस डिसेंट सा था, 21 मैचेस में 26 पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया, लेकिन पीकेएल 8 में काफी अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाया था, जहां पे 21 मैच में 31 पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। वहीं पे आशु सिंह की बात की जाए तो आशु सिंह का तो परफॉर्मेंस पिछले दो सीजन से अच्छा चल रहा है, जहां पे पीकेएल 9 में 23 मैचेस में 49 पॉइंट स्कोर किए एंड पीकेएल 8 में 23 मैचेस में 53 पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। तो यूपी योद्धास का कवर डुओ सच में काफी स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है। रैंक नंबर फाइव की बात की जाए तो मैंने पांचवें रैंक पर रखा है गुजरात जायंट्स को। गुजरात जायंट्स के कवर डुओ पीकेएल 10 में देखने को मिल जाएंगे अरकम शेख एंड सौरभ गुलिया। कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिल रहा है, दोनों ही काफी अच्छे डिफेंडर्स है। जहां पे अरकम शेख की बात की जाए तो पीकेएल 9 में काफी अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाया। पीकेएल 8 में जब यूपी योद्धास की टीम में थे तो इनको एक भी मैच में खेलने का मौका नहीं मिला, लेकिन जब गुजरात जायंट्स में आए इनको मौका मिला, हर एक मैच खेले। 22 मैचेस में 40 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया, तो ओवरऑल काफी अच्छा प्रदर्शन था। एंड सौरभ गुलिया की बात की जाए तो ये तो अच्छा खेल ही रहे, सिर्फ 16 मैचेस ही खेले पीकेएल 9 में एंड 35 पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। पीकेएल 8 में जब patna pirates में थे तो इनका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं था, सिर्फ तीन ही मैचेस में खेलने का मौका मिला। तो जो दोनों ही कवर के डिफेंडर्स है, जब गुजरात जायंट्स में आए मैचेस में मौका मिला एंड परफॉर्मेंस काफी बेहतर दिखाए, जिसके कारण गुजरात जायंट्स का कवर डुओ काफी स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे चौथे रैंक की बात की जाए तो चौथे रैंक पे मैंने बेंगलुरु बुल्स को रखा है। बेंगलुरु बुल्स के कवर डुओ रहने वाले पीकेएल 10 के लिए विशाल लाथर एंड सुरजीत सिंह। हमें एक नया नाम देखने को मिल रहा है जो यहाँ पे सुरजीत सिंह है। आ, लेफ्ट कवर पे विशाल लाथर, राइट कवर पे सुरजीत सिंह। जो राइट कवर का इशू था मुझे लगता है कि लगभग सॉल्व हो चुका है इस बार बेंगलोर का। विशाल लाथर की बात की जाए तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाया ओवरऑल। ट्वेंटी टू मैचेस में 58 पॉइंट्स इन्होंने पीकेएल 9 में दिखाया था। पीकेएल 8 में भी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया जब जयपुर के टीम में थे, इक्कीस मैच में 39 पॉइंट स्कोर किया। सुरजीत सिंह की बात की जाए तो सुरजीत सिंह भी अच्छे हैं, लेकिन पीकेएल 9 में इनका खराब सीजन गया, जहां पे 13 मैच में खाली 19 ही पॉइंट स्कोर कर पाए। लेकिन जब पीकेएल 8 में तमिल थलाइवास की टीम में थे 20 मैच में 57 पॉइंट स्कोर किया। तो बेंगलुरु बुल्स की टीम यही एक्सपेक्ट करेगी कि पीकेएल 8 जैसा प्रदर्शन हमें इस बार सुरजीत से देखने को मिल जाए। तो मुझे लगता है कि एक्सपीरियंस काफ़ी है दोनों के पास एंड दोनों ही ये काबिलियत रखते हैं कि अच्छा परफॉर्मेंस टीम के लिए दे पाए। रैंक नंबर थ्री की बात की जाए तो यहाँ पे मैंने तीसरे रैंक पे रखा है defending champions Jaipur Pink Panthers को। जयपुर पिंक पैंथर्स का डिफेंस काफी स्ट्रांग है। जयपुर की टीम ने अपने कोर प्लेयर्स को रिटेन किया था, कोई बदलाव देखने को नहीं मिल रहा है। तो अगेन वही हमें कवर डुओ देखने को मिलेगा। लेफ्ट कवर पे Reza Mir Bagheri and right cover पे सुनील कुमार। जहां पे रेजा मीर बगेरी ने पीकेएल 9 में सोलह मैचेस में 36 पॉइंट स्कोर किया था एंड वहीं पे राइट कवर पे सुनील कुमार तो अच्छा परफॉर्मेंस दिखाई रहे, पिछले सीजन बेस्ट बेस्ट परफॉर्मेंस आया था।
23 मैचेस में 65 पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया था। पीकेएल एट भी अच्छा था, इनका 23 मैचेस में 39 पॉइंट स्कोर किए थे। तो दोनों ही काफ़ी अच्छे फॉर्म में है एंड उम्मीद यही करते कि इस बार भी अपना बेस्ट डिलीवर कर पाए जयपुर पिंक पैंथर्स के लिए। तो नंबर तीन पे मैंने जयपुर पिंक पैंथर्स को रखा है। टॉप टू में आ चुके हैं। नंबर दो की बात की जाए तो नंबर दो पे मैंने यू मुंबा को रखा है। यू मुंबा का जो कवर डुओ है इस बार PKL 10 के लिए वो यहाँ पे महेंद्र सिंह एंड सुरेंद्र सिंह रहने वाला है। दोनों ही काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है, दोनों ही एक जगह से बिलोंग करते हैं। एंड बात की जाए महेंद्र सिंह की तो यहाँ पे इन्होंने पीकेएल 9 में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया, पीकेएल 8 में भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाया। पीकेएल 9 में 45 पॉइंट स्कोर किए, पीकेएल 8 में 40 पॉइंट स्कोर किए, तो ओवरऑल कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस दिखा रहे। वहीं पर सुरेंद्र सिंह की बात की जाए तो पिछले बार जब यू मुंबा में आए तो काफी अच्छा इनका परफॉर्मेंस था। सिर्फ 12 मैचेस ही खेल पाए, लेकिन उन 12 मैचेस में 36 पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। तो दोनों ही के पास एक्सपीरियंस है, दोनों ही प्लेयर्स फॉर्म में है, तो ये यू मुंबा के लिए प्लस पॉइंट निकल के आ रहा है। एंड यू मुंबा का कवर डुओ सच में बहुत ही स्ट्रांग है। नंबर एक की बात करते हैं तो नंबर एक पे मैंने रखा है हरियाणा स्टीलर्स को। हरियाणा स्टीलर्स का कवर डुओ रहने वाला है जयदीप दहिया एंड मोहित नांदल। ये कवर डुओ सच में बीस्ट है, जहां पे जयदीप दहिया पीकेएल 9 में 21 मैचेस में 57 पॉइंट स्कोर किए एंड मोहित नंदल ने पीकेएल 9 में 21 मैचेस में 45 पॉइंट स्कोर किए। अब आप कह सकते हो कि दोनों ही प्लेयर्स एक सीजन अच्छा खेले तो इस बार अच्छा नहीं खेल पाएंगे, लेकिन पीकेएल 8 में दोनों ही प्लेयर्स एक टीम से काफी अच्छा परफॉर्मेंस अगेन दिखाए थे, जहां पे जयदीप ने पीकेएल 8 में 22 मैचेस में 66 पॉइंट स्कोर किए एंड मोहित नंदल ने पीकेएल 8 में 22 मैचेस में 42 पॉइंट स्कोर किए। तो दोनों ही प्लेयर्स पिछले दो सीजन से एक ही टीम से काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं एंड मुझे लगता है कि इस बार भी अपना बेस्ट डिलीवर करने वाले। एंड कवर डुओ की बात की जाए तो हरियाणा स्टीलर्स की टीम सबसे आगे चल रही है। अब ये तो मेरे हिसाब से सभी टीम्स के कवर डुओ एंड उस हिसाब का रैंकिंग थे। आप भी अपने टॉप सिक्स कवर डुओ बता सकते हो कमेंट्स में। एंड बात की जाए पहले मैच की तो यहाँ पे मैंने एक वीडियो बनाया जिसमें सभी टीम्स के स्टार्टिंग सेवन के बारे में बात किया है, जो यहाँ पे पहले मैच के लिए रहने वाला है। आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पे क्लिक करके वो वाला वीडियो चेकआउट कर सकते हो। एंड कवर डुओ वाला वीडियो अगर आपको पसंद आ गया है तो आपको रीडिंग डुओ वाला वीडियो भी जरूर पसंद आएगा, वो वाला वीडियो भी चेकआउट कर सकते हो। उसमें भी हमने सभी टीम्स के रीडिंग डुओ के साथ सभी टीम्स के रैंकिंग भी दिए हैं, तो वो वाला वीडियो देखने के लिए आप राइट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूं ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.